यह माहिंद्रा थार की कुछ वेरियंट्स का harass करएंगे और यह उन वेरियंट्स के एवरेज एकशो ऱोंजी अंए इस माहिंदेडा थार के news का part one ए इंजिन की बात निट All improving 3 रोल्कस करेंगे और ये उन ब्रॉलकस के साथ में द थी ताइप का थर्ड और फॉर्थ वेरियंट्स में हमें 1997 CC का 4 Cylinder Inline Engine मिलता है, 4 Longs के साथ में और DOHC Type का Engine Type की बात करी जाए, तो 1st और 2nd Variant का D117 CRDE Engine है और 3rd और 4th Variant का 2 Liter का I4M Cellion 150 TGDI Engine है Fuel Type 1st और 2nd Variant का Diesel है, 3rd और 4th Variant का Petrol है Max Power की बात करी जाए, तो 1st और 2nd Variant में हमारा Engine 1879 Constable chemicals करता है 3500 RPM से, 3rd और 4th Variant का Engine हमारा 250 cay doctrine करता है 5000 RPM जाए, Max Torque की बात करीजा है तो 1st और 2nd Variant अचेनी अचेट हैं 300 Nm बात करता है 1750 से लेके 2500 RPM तक 3rd Variant का Engine हमारा 320 Ne म commentary बात करता है 1500 से लेके 3000 RPM तक और 4T variant रेंजन अमारा 300нутr0 का TOT produce करता है 1250 से लेके 3000 rpm तक drive type भी बात करी जाए तो 1st और 2nd और 3rd variant ये 3 वरियंट हमारे rear wheel drive है 4th variant हमारा 4 wheel drive यो automatic wheel drive है ठीक है? transmission की बात पर जाए तो 1st 2nd और 4th variant हमारा manual आता है 6 gears के साथ में 3rd variant में automatic transmission मिलता है 6 years manual override feature के साथ में height की बात करी जाए तो 4th variant का 1850 mm है बाकी 30 variants का 1844 mm है fuel tank capacity हमारी 3rd और 4th variant की 57 meters है 1st और 2nd variant की 45 liters है wheels की बात करी जाए 1st और 4th variant में हमें steel wheels मिलते हैं 2nd और 3rd variant में alloy wheels मिलते हैं spare wheels हमें 1st और 4th variant में steel मिलते हैं 2nd और 3rd variant में alloy मिलते हैं tires की बात करी जाए तो front और rear दोनों में हमें 1st और 4th variant में 245 mm width के 75 aspect ratio के 16 inch के tires मिलते हैं और 2nd और 3rd variant में 255 mm width के 65 aspect ratio के 18 inch के tires मिलते हैं TPMS हमें 1st और 4th variant में नहीं मिलता है 2nd और 3rd variant में मिलता है ESP हमें 1st 2nd 3rd variant में मिलता है Hill Hold Control और Hill Descent Control भी हमें 4th Variant वेनिंग मिलता है बाकी 3 वेनिंग में मिल जाता है Speed Sensing Door Locks हमें 1st और 4th Variant में मिलता है 2nd और 3rd Variant में मिलता है Cruise Control Check Vehicle Status वाया अब भी हमें 1st और 4th Variant में मिलता है 2nd और 3rd Variant में मिल जाता है Seat Up All Street की बात करी जाए 1st और 4th Variant में Vinyl Seats मिलता है 2nd और 3rd में Fabric Leather Wrapped Steering Wheel हमें 3rd Variant में मिलता है बाकी 3rd Variant में नहीं मिलता है Adjustable War Games की बात करी जाए तो Internally Adjustable मिलता है 1st और 4th Variant में Electrical ये अजिस्टिबल मिलता है 2nd और 3rd Variant में Rare Depocker की बात करी जाए तो हमें 4th Variant में नहीं मिलता है बाकी 3rd Variant में मिलता है Follow भी Moment Lamps हमें 1st और 4th Variant में नहीं मिलता है बाकी 2nd Variant में मिलता है Instantaneous Field Consumption भी हमें 1st और 4th Variant में नहीं मिलता है 2nd और 3rd Variant में मिलता है Android Auto और Apple Card Play ये दौनों ही चीज़ें हमें 1st और 4th variant में नहीं मिलती है 2nd और 3rd variant में मिल जाती है डिस्प्ले की बात करी जाए तो ये भी हमें 1st और 4th variant में नहीं मिलता है 2nd और 3rd variant में मिल जाता है Integrated Music System भी हमें 1st और 4th variant में नहीं मिलता है 2nd और 3rd variant में मिल जाता है स्टेरिंग मांटेट कंट्रोल्स, वाइस कमांड, जीपीएस, ब्लुटूथ, आक्स, एफम, यूएसबी, आइपड कंपैटिबिल्टी, यह सारी चीजियां हमें फ़स्ट और फॉर्थ वरियेंट में नहीं मिलती है, सेकेंड और थर्ड वरियेंट में मिल जाती है, कलर्स आ